दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसी गाड़ियां दिखाने वाले हैं जिनके आगे ना तो ए के फोर्टी सेवन कुछ कर पाती है और ना ही ग्रेनेड कुछ कर पाते हैं, ना ही लैंडमाइन इनका बाल भी बांका कर पाते हैं। ये ऐसी कारों और ऐसे व्हीकल हैं जो अपने आगे आने वाली किसी भी मुसीबत को कुचल देते हुए अपने अंदर बैठे पैसेंजर्स को सुपर हीरो की तरह बाहर ले जाते हैं। तो फिर देर किस बात की है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। नंबर दस, टेराडाइन गोरखा। कैनेडियन कंपनी द्वारा बनाई गई ये मिलिट्री ग्रेड एसयूवी व्हीकल है, जिसमें फोर्ड कंपनी का एफ फोर फिफ्टी चेचिस लगा हुआ है। ये एसयूवी अपने बैक पर ट्रक इंक्यू फीचर के साथ है। ब्लैक कलर में कोटिंग की गई है। इसकी बॉडी फ्रेम बहुत ही मजबूत है और हाई क्वालिटी मटेरियल से बनाई गई है। ये B four ballistic bullet proof body frame वाली है। अगर आप अपने वेपन को इस एसयूवी में सही जगह पर संभाल कर रखना चाहते हैं तो इंटीरियर में वेपन को रखने के लिए स्पेशल स्पेस दिया गया है और इसकी इंटीरियर बॉडी में एक साथ क्रू मेंबर्स को बैठने की जगह मिल जाती है। इसके अंदर हाई क्वालिटी ऑडियो सिस्टम तो दिया ही गया है। आउटर लाइट को कंट्रोल करने के लिए भी मल्टीपल बटन इसमें दिए गए हैं और ऐसे कई सारे इसमें फीचर हैं जो इसे काफी बेहतर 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 बनाते हैं। नंबर नौ, Mercedes S six eighty guard V twelve. Mercedes द्वारा बनाई गई एस क्लास की एक कार जिसमें आपको आज या कल कोई पॉलिटिशियन, बड़ी सेलिब्रिटी या वीआईपी जरूर नजर आ सकता है, क्योंकि ये आम कारों की तरह से सेडान क्लास की दिखती तो है, लेकिन कई सारे एडवांस फीचर के साथ लैस है। इसके अंदर बैठने वाले को V PAM V R ten certification of protection मिलता है। इसमें ट्विन टर्बो छह लीटर वी ट्वेल्व इंजन लगा हुआ है। हाई लेवल का बैलिस्टिक प्रोटेक्शन इसके अंदर बैठने वाले को मिलता है। खूबसूरत इंटीरियर के साथ इसके फ्रंट पर आपको टच स्क्रीन कंट्रोल और आउटर व्यू देखने के लिए कई सारे फीचर मिल जाते हैं। दस सेंटीमीटर की पॉलीकार्बोनेट की विंडो इसके गेट पर लगी हुई है। इन चीजों के अलावा भी इसमें कई सारे सेफ्टी के ऐसे फीचर हैं जो आपको सिविलियंस कारों में नहीं मिलेंगे। नंबर आठ, इनकाज ह्यूरॉन। लैम्बोर्गिनी की कार से भी ज्यादा महंगा ये व्हीकल दो फोर्ड फिएस्टा गाड़ियों से भी ज्यादा लंबा है। इतना महंगा होने की इसकी सबसे बड़ी वजह है इसके द्वारा पैसेंजर को बैठने के बाद दी जाने वाली इसकी सिक्योरिटी। हाई रैपिड फायरिंग से इसके अंदर बैठने वाला पैसेंजर सेफ रहता है। खतरनाक गोलीबारी के बीच में अंदर बैठे हुए पैसेंजर को ये सेफ रखती है। यहाँ तक कि हैंड ग्रेनेड भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसे तो स्पेशल वार जोन में सेफ ट्रांसपोर्टेशन के लिए ही बनाया गया है। इसमें Cummins 8.3 litre turbo diesel engine लगा हुआ है और 315 हॉर्स पावर की ताकत इसके इंजन में है। इसके ड्राइवर को अंदर बैठे हुए ग्राउंड का सब कुछ क्लियर देखने में जरा भी मुश्किल नहीं होती। 16 पैसेंजर्स को बिठाकर यह आराम से सेफ्टी से वॉर के बीच में से निकलने में सक्षम है और 15,000 किलोग्राम का वजन ये उठाकर ले जाने की कैपेसिटी रखती है। वाह भैया, क्या बात है।
नंबर सात, रजवानी टैंक। लग्जरी कार निर्माता कंपनी रेलवानी द्वारा इस रजवानी टैंक को बनाया गया है, जिसके तीन मॉडल बनाए गए हैं और इसका मिलिट्री मॉडल तीन लाख डॉलर का है, जो किसी लग्जरी कार से काफी ज्यादा महँगा है। इसके साथ अंडरसाइड एक्सप्लोजिव प्रोटेक्शन मिलता है। अंदर बैठे हुए कार ड्राइवर को, पैसेंजर्स को ना तो बंदूक से गोलियाँ लगती हैं और ना ही मशीन गन से। Bullet proof glass and body armour, military run flat tyres, thermal night vision system, reinforce suspension, electromagnetic pulse protection जैसी एडवांस फीचर और मिलिट्री ग्रेड फीचर्स हैं इसमें। 6.4 लीटर 500 हॉर्स पावर V8 engine इसमें दिया गया है। इसे आप आराम से शहरी सड़कों पर भी चला सकते हैं और हंटिंग करने के लिए भी लेकर जा सकते हैं। नंबर छह, Range Rover Sentinel. Range Rover की एसयूवी क्लास गाड़ियों का craze celebrity and VIP peoples के बीच वैसे ही काफी ज्यादा है और अब ये और भी ज्यादा बढ़ने वाला है, क्योंकि रेंज रोवर ने सिक्योरिटी के लिहाज से अपनी इस एसयूवी कार को ऐसे बनाया है जिसके बाद अंदर बैठा वो पैसेंजर बहुत ही ज्यादा सेफ होने वाला है। इसका बेस्ट बैलिस्टिक प्रोटेक्शन के साथ है और बुलेट प्रूफ प्रोटेक्शन भी ये रेंज रोवर की कार प्रोवाइड करती है। इसके ग्लास आर आर्म्ड ग्लास है। इसके चेचिस और व्हील के साथ रन फ्लैट सिस्टम दिया गया है। पंचर हो जाने के बाद भी ये कार 50 से 80 किलोमीटर दूर तक जा सकती है। डायनामिक कैपेबिलिटी कंट्रोलिंग फंक्शन और हाई स्पीड कॉन्फ़िगरेशन इसमें बैठे हुए पैसेंजर्स को किसी भी इमरजेंसी के वक्त तेजी से एरिया से निकालने में कैपेबल है। ये एसयूवी कार ऑल टर्न पर कंफर्ट प्रोवाइड करती है। हाई लिविंग एरिया में भी इसकी राइडिंग पर ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता और आप कम पानी वाली जगह में भी इसे आराम से बाहर निकाल कर लेकर जा सकते हैं भैया। नंबर पाँच, नाइट एक्स वी आवेस गुरखा एफ फाइव। ये world most luxury armoured vehicle है। इसकी कीमत छह लाख उनतीस हजार डॉलर है। ये अपने सीनियर से ब्लैक कलर के शाइनिंग लुक के साथ काफी खूबसूरत भी दिखाई देती है और अट्रैक्टिव भी। इसका मिलिट्री वर्जन तो सिर्फ गवर्नमेंट को ही दिया जाता है, लेकिन कंपनी ने सिविलियंस के लिए भी ये मॉडल बनाया है, जिसमें सड़क हो या कच्चा रोड, अंदर बैठे पैसेंजर्स को हर जगह पर हाई लेवल की सिक्योरिटी मिलती है। 6.8 लीटर का इंजन इसमें लगा हुआ है। 400 हॉर्स पावर की इसमें ताकत है और दो सौ अट्ठानवे किलोवाट का पावर ये जनरेट करता है। फास्ट फ्यूरियस मूवी अगर आपने देखी है तो इसके जैसी एसयूवी उसमें आपको दिखाई दे सकती है। इसका इंटीरियर भी कई सारी लग्जरी चीजों के साथ है और बुलेट प्रूफ सेटिंग भी ये अपने पास रखती है और एक्सप्लोजन के वक्त भी पैसेंजर्स को सिर्फ सेफ्टी ही प्रोवाइड करती है। नंबर चार, दी मराउडर। ये आर्मर्ड माइन प्रोटेक्टेड व्हीकल है। इसका साइज और हाइट इतनी ज्यादा और डेंजर है कि रोड पर चलती हुई गाड़ियाँ इसके आगे खिलौनों की कार के जैसे दिखती है। इसके टायर इतने खतरनाक और मजबूत हैं कि अगर इनके नीचे मजबूत से मजबूत कार भी आ जाती है तो ये उस पर से गुजर कर उस कार को चकनाचूर करके आगे बढ़ जाती है। इसे मिलिट्री के लिए बनाया गया है। इसमें बैठकर आपको किसी ट्रक चलाने से कम महसूस नहीं होगा। ये टेन टन मिलिट्री व्हीकल जिसकी रेंज 700 किलोमीटर तक एक बार के ऑपरेशन के लिए रहती है और 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से टॉप स्पीड पर ये दौड़ने की ताकत रखता है। इसकी बॉडी इतनी ज्यादा मजबूत है कि कंक्रीट से बनी हुई दीवारें भी इसके आगे आराम से टूट जाती है। इसके मल्टीपल वेरिएंट जायरोस्कोपिक बैंटलिंग वेपन के साथ आप हाई क्वालिटी सिक्योरिटी वाला सफर कर सकते हैं।
नंबर तीन, Rolls Royce Phantom V. Luxury car निर्माता कंपनी रॉल्स रॉयस की एक कार फॉर्मर ऑस्ट्रेलिया में है। इसका इस्तेमाल ऑस्ट्रेलिया के गवर्नर जनरल कर चुके हैं। अपने वाक्य में आए लग्जरी कारों के बीच इस कार के पास सबसे ज्यादा स्पीड वाली लग्जरी कार होने का खिताब मौजूद था। इस कार की लंबाई भी काफी ज्यादा है और इंटीरियर भी स्पेस भी काफी रखता है। इस कार के अंदर एक साथ चार से पांच लोग आराम से और कंफर्टेबल तरीके से बैठ जाते हैं। अपने वक्त की मौजूद लग्जरी और सिक्योरिटी वाली कारों में इसको काफी ज्यादा हाईटेक माना जाता है और आज भी ब्रिटिश अखबार में अपने वक्त की गुजरी हुई बेहतरीन कारों में और लग्जरी कारों में इसको गिना जाता है। नंबर दो, Mercedes Benz G sixty three. Mercedes द्वारा बनाई गई एक ऐसी कार है जिसमें अंदर बैठे हुए पैसेंजर को कई तरह का कंफर्ट मिलने वाला है। इसके इंटीरियर में आपको किसी सिनेमा हॉल के अंदर बैठे जैसा फील होने वाला है। फोर के रेजोल्यूशन का एच डी टेलीविजन इसमें लगा हुआ है जो एप्पल इंटीग्रेशन फीचर के साथ है। बैठने के लिए ultra premium fully recycled captain's chair इसमें लगाई गई है। मोटराइज्ड बार और सॉफ्ट एंड स्मूथ लाइटिंग वाला इसका interior trim top grain exotic leather का बना हुआ है, जिस पर बैठने वाले को रिमोट द्वारा कंट्रोल हो जाने वाली मसाज भी मिलती है। इंटीरियर कंफर्ट के अलावा ये कार अपने एक्सटीरियर में आर्मी व्हीकल की तरह प्रोटेक्शन रखती है। 360 डिग्री एरिया बैलिस्टिक प्रोटेक्शन इसके साथ मिलता है और सी एन सर्टिफाइड ये कार है जिसके अंदर बैठकर बीच शहर के और काफी सारे व्हीकल के बीच भी आप बहुत ही ज्यादा सिक्योर फील करेंगे भैया। नंबर एक, Ares security vehicle. Ballistic protection वाली ये कार एक ऐसी कार है जो वी आर सेवन सर्टिफाइड है। इस कार पर कई सारे टेस्ट सिक्योरिटी के लिहाज से किए गए हैं। 321 bullet, 4 fragmentation grenade, 2 landmines and 12 point kilogram का हाई एक्सप्लोजिव इसके आगे कुछ भी नहीं कर पाया है। पावर ड्राइवर विंडो इसमें लगाई गई है। कंपनी टोयोटा द्वारा इसे बनाया गया है और फिलहाल की मौजूद लैंड क्रूजर कारों में ये काफी ज्यादा सिक्योर और हाई सिक्योरिटी वाली है और हाई क्वालिटी वाली भी है। हाई क्वालिटी कंफर्ट देने वाली चेयर और थर्ड रो सिटिंग इसमें दी गई है। Upgraded suspension for high security tyre protection इसके व्हील के साथ दी गई है। ये डुअल इंजन वाली कार है और इंटर बॉडी प्रोटेक्शन भी इसका किया गया है। ये सिविलियंस के लिए आर्मी लेवल की सिक्योरिटी प्रोवाइड करने वाली कार है। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Good bye, bye bye.